नमस्कार, मैं आप सभी के साथ अनुपमा झा और आप देख रहे हैं AONE NEWS. आइए बात करते हैं कुछ राष्ट्रीय खबरों की। राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी आज पश्चिम बंगाल के तीन दिवसीय दौरे पर है। ये घोषणा यहाँ रविवार को ही की गई थी। राष्ट्रपति अपने गृह राज्य के दौरे के पहले दिन कोलकाता में enabling make in India through industry academia innovation platform विषय पर सीआईआई आईआईएसटी के सम्मेलन का उद्घाटन करेंगे। वहीं एक आधिकारिक बयान में कहा गया कि राष्ट्रपति उसी दिन मानवता की विरासत होम्योपैथी के 150 साल नामक एक कार्यक्रम में शिरकत भी करेंगे। बताया गया कि 23 अगस्त को राष्ट्रपति बांग्लादेश के श्रोताओं के लिए कोलकाता आकाशवाणी केंद्र में मैत्री नामक बांग्ला सेवा की शुरुआत करेंगे और बंगीय साहित्य परिषद के 125वें वार्षिक समारोह में भाग लेंगे। बता दें कि Mukherjee Bharat chamber of commerce के एक नए भवन का उद्घाटन करेंगे और उसी दिन कोलकाता में बंधन बैंक के पहले स्थापना दिवस को संबोधित करेंगे। राज्य के अपने दौरे के अंतिम दिन राष्ट्रपति मुर्शिदाबाद जिले के जंगीपुर में एक फूड पार्क का उद्घाटन करेंगे और मुर्शिदाबाद प्रबंधन विकास संस्था के एक दीक्षांत समारोह में भाग लेंगे। विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने सऊदी अरब में नौकरी गंवा चुके भारतीयों से अपील की है, भुगतान नहीं किए गए बकाये का दावा अपने नियुक्तियों को यहाँ दायर करें और जल्दी घर वापस आ जाएं। सुषमा ने ट्वीट कर कहा कि सऊदी अरब में भारतीय कामगार कृपया अपने दावे दाखिल करें और घर लौट आएं, हम आपको निःशुल्क लेकर आएंगे। वहीं उन्होंने आगे कहा कि जब सऊदी सरकार बंद हो चुकी कंपनियों के साथ निपटारा करेगी तो आपका बकाया भी अदा किया जाएगा। उन्होंने कहा कि दावों के निपटारों में वक्त लगेगा और अनिश्चित काल तक सऊदी अरब में इंतजार करने का कोई मतलब नहीं है। बता दें कि सऊदी में मंदी के कारण हजारों भारतीयों को नौकरी गंवानी पड़ी है। कुछ दिन पहले विदेश राज्य मंत्री वी के सिंह ने सऊदी जाकर अधिकारियों से बात भी की थी। सऊदी सरकार बेरोजगार भारतीयों की समस्याओं को सुलझाने में मदद करने को तैयार हो गई है। सऊदी ने भारतीय कर्मचारियों को यह सुविधा भी दी है कि वे देश के भीतर ही दूसरी कंपनी में ट्रांसफर ले सकते हैं। आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत ने हिंदुओं से ज्यादा बच्चे पैदा करने की अपील की है। आगरा में शिक्षकों की ढेरों शिकायतों एवं मांगों से दो चार होने पर मोहन भागवत ने उनसे कहा कि वे बीजेपी की अगुवाई वाली केंद्र सरकार के दूत नहीं हैं। भागवत यहां विश्वविद्यालय व महाविद्यालय शिक्षक सम्मेलन को संबोधित कर रहे थे। संबोधन के दौरान मोहन भागवत ने कहा कि आप लोग कह रहे हैं कि उनकी जनसंख्या बढ़ रही है। इस पर उन्होंने कहा कि हिंदुओं को किसने रोका है। जहां उत्तर प्रदेश के 11 जिलों के शिक्षक पहुंचे थे, वहीं विपक्षी दलों ने हमला बोल दिया। जेडीयू नेता संजय सिंह ने हमला बोलते हुए कहा कि भारतीय जनता पार्टी में कैसे कैसे नेता हैं, गिरिराज सिंह दो बच्चे पैदा करना चाहते हैं, वो नारा लगाए हुए हैं। मोहन भागवत जी को नोटिस लेना चाहिए। अब अपने में लड़ लीजिए कि मोहन भागवत जी के बयान को माना जाए या गिरिराज सिंह के। वित्त मंत्री अरुण जेटली द्वारा विकास के नेहरूवादी मॉडल की आलोचना करने के बाद अब केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने भी जम्मू कश्मीर को नेहरू के असफल राजनीतिक मॉडल का एक स्पष्ट उदाहरण बताया है। जितेंद्र जम्मू में आयोजित याद करो कुर्बानी रैली को संबोधित करते हुए कहा कि केंद्रीय वित्त मंत्री ने नेहरू के असफल आर्थिक मॉडल की बात की थी और आज मैं कहता हूं कि यदि आपको नेहरू का असफल राजनीतिक मॉडल देखना है तो जम्मू कश्मीर उसका एक सर्वश्रेष्ठ उदाहरण है। बता दें कि डॉक्टर जितेंद्र ने कहा कि महाराजा हरि सिंह ने जब जम्मू कश्मीर का भारत में विलय किया था तो यहाँ का कुल क्षेत्रफल दो दशमलव दो चार लाख स्क्वायर किलोमीटर था, जो वर्तमान में केवल एक लाख स्क्वायर किलोमीटर रह गया है। वहीं जितेंद्र ने कहा कि नेहरू की कार्यशैली से महाराजा हरि सिंह भी खासे नाराज हुए और उन्होंने जम्मू कश्मीर में दोबारा कभी न आने का संकल्प लिया और मुंबई में बस गए और वही आखिरी सांस भी ली। नवजोत सिंह सिद्धू के आप में जाने के अवसर लगभग खत्म हो चुके हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने उन्हें पंजाब में आपका सीएम उम्मीदवार बनाए जाने से इनकार कर दिया है। इसके चलते सिद्धू परेशान है कि अगला कदम क्या उठाया जाए। एक विकल्प यह भी बताया जा रहा है कि वे अपनी नई पार्टी का ऐलान कर सकते हैं। नई पार्टी में सभी पार्टियों के असंतुष्ट नेताओं को शामिल किया जा सकता है। आपके असंतुष्ट नेता भी इसमें जा सकते हैं। गौरतलब है कि सिद्धू ने जुलाई में राज्यसभा की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया था। हालांकि वे भाजपा में बने हुए थे। इसके बाद उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इस्तीफे की वजह बताई थी और आरोप लगाया था कि मुझसे कहा गया था कि आप पंजाब की तरफ मुंह नहीं करोगे और पंजाब छोड़ने के लिए कहा गया था। भारत की आर्थिक राजधानी मुंबई के एक बिजनेसमैन 60 वर्षीय अब्दुल मजीद के परिवार के पांच लोग आतंकवादी संगठन आईएसआईएस में शामिल हो गए हैं। क्राइम ब्रांच की सूचना के अनुसार बिजनेसमैन अब्दुल मजीद का बेटा 26 वर्षीय अशफाक अहमद जून 2016 में अपनी पत्नी, छोटी बच्ची और दो चचेरे भाई को लेकर विदेश चला गया। गौरतलब है कि अशफाक के पिता अब्दुल माजिद ने 6 अगस्त को हनीफ अशफाक को सीरिया ले जाने वाले केरल के एक स्कूल टीचर अब्दुल राशिद, नवी मुंबई के अर्शी कुरैशी और कल्याण रिजवान खान के खिलाफ एफआईआर भी दर्ज कराई है। उन्होंने आरोप लगाया कि इन लोगों ने मेरे बेटे को आईएसआईएस में शामिल होने के लिए उकसाया है। नेपाल के प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल प्रचंड 15 सितंबर को भारत की तीन दिवसीय आधिकारिक यात्रा पर रवाना होंगे। प्रचंड का प्रधानमंत्री बनने के बाद उनका ये पहला विदेश दौरा है। उच्च पदस्थ सूत्रों ने रविवार को प्रचंड की भारत यात्रा की पुष्टि की, लेकिन इसकी आधिकारिक घोषणा नहीं की गई है। बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक दिन पहले ही उनसे मिलने आए उप प्रधानमंत्री और गृहमंत्री बिमलेंद्र निधि के जरिए प्रचंड को भारत यात्रा का न्योता भी दिया था। वहीं मोदी ने प्रचंड के नेतृत्व में नेपाल की नई सरकार को शुभकामनाएं और बधाई भी प्रेषित की थी।
चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने अपनी सीमाओं की सुरक्षा में शानदार काम करने को लेकर अरुणाचल प्रदेश के पास तिब्बत में तैनात पीएलए की एक बटालियन को विशेष रूप से सम्मानित किया है। एक रिपोर्ट में बताया गया कि ट्रुप सतहत्तर को अपनी सीमाओं की सुरक्षा, स्थिरता कायम करने और आपदा राहत में मदद करने में शानदार काम करने को लेकर अब मॉडल प्लेट्यू बटालियन उपलब्धि दी जाती है। हालाँकि बटालियन की पहचान नहीं बताई गई है, लेकिन भारतीय रक्षा अधिकारियों और थिंक टैंकों ने कहा कि ये गांगबा द्वितीय बटालियन है। वहीं आधिकारिक सूत्रों ने बताया कि यह बटालियन अरुणाचल प्रदेश के पास तिब्बत के गांगबा काउंटी के शिंगनासे शहर आधारित है। यह तिब्बत मिलिट्री एरिया कमान के तहत काम करने वाले छह बटालियनों में से एक है। इराक में 36 लोगों को फांसी पर लटका दिया गया है। इन लोगों को 2014 में एक अमेरिका सैन्य ठिकाने में 1700 सैनिकों की हत्या के आरोप में फांसी की सजा दी गई थी। ये हत्या तिकरित के निकट स्पाइकर कैंप में हुई थी। उत्तरी इराक में स्थित कैंप में इस हादसे को कथित तौर पर इस्लामिक स्टेट के लड़कों ने अंजाम दिया था। बता दें कि आईएसआईएस के लड़कों ने इस हादसे के फ़ोटो और वीडियो 2014 में जारी किए थे और इस जनसंहार में मारे गए अधिकतर सैनिक शिया मुसलमान थे और इसके बाद शिया समुदाय ने इराक में इस्लामिक स्टेट के खिलाफ युद्ध को तेज कर दिया था। रियो ओलंपिक में सिल्वर मेडल जीतकर देश का मान बढ़ाने वाली बैडमिंटन खिलाड़ी पीवी सिंधु का हैदराबाद एयरपोर्ट पर आज सुबह शानदार स्वागत किया गया। इस मौके पर बड़ी संख्या में उनके फैंस एयरपोर्ट पहुँचे, जबकि डबल डेकर बस में विजय जुलूस भी निकाला गया। वहीं सिंधु के माता पिता भी उन्हें हैदराबाद एयरपोर्ट पर लेने पहुँचे थे। हैदराबाद एयरपोर्ट से मुंबई की ट्रांसपोर्ट सेवा बेस्ट की डबल डेकर ओपन बस में सवार होकर सिंधु गचीबाउली स्टेडियम के लिए निकली। इस बस को फूलों से सजाया गया। बता दें कि सिंधु ने रियो ओलंपिक में महिला एकल बैडमिंटन में रजत पदक जीता है। ब्राज़ील के रियो शहर में 17 दिन बाद इकतीसवें ओलंपिक खेलों का रविवार को रंगारंग समापन क्लोजिंग सेरेमनी ऐतिहासिक मारकाना स्टेडियम में हुई। मेडल टैली में भारत एक कांस्य और एक रजत पदक के साथ सड़सठवें स्थान पर रहा, जबकि सबसे अधिक 121 मेडल के साथ अमेरिका शीर्ष पर। समापन कार्यक्रम की शुरुआत बेहतरीन रंग बिरंगी रोशनी के बीच हुई। ओलंपिक रिंग्स और क्राइस्ट द रिडीमर का आकार बनाकर स्टेडियम में खूबसूरत नज़ारा पेश किया गया। बता दें कि रियो ओलंपिक में भारत का प्रदर्शन बेहद निराशाजनक रहा। इस बार रियो में 119 खिलाड़ियों का दल भेजा गया था, जिसमें भारत को सिर्फ़ दो मेडल मिले। रियो में सिर्फ़ पीवी सिंधु और साक्षी मलिक को ही मेडल जीत पाई। वहीं इस साल भी किसी भारतीय पुरुष खिलाड़ी को मेडल नहीं मिला और रियो की समाप्ति के साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ओलंपिक की मेजबानी के लिए ब्राज़ील का आभार व्यक्त किया है। मोदी ने ट्विटर पर लिखा, पूरी दुनिया के लोगों का स्वागत करने और एक यादगार ओलंपिक आयोजित करने के लिए मेजबान ब्राज़ील के प्रति आभार। पीएम ने इसके साथ ही रियो ओलंपिक में शामिल भारतीय दल को बधाई देते हुए कहा कि हर खिलाड़ी ने अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया है।
पोर्ट ऑफ स्पेन में खेले जा रहे भारत बनाम वेस्टइंडीज टेस्ट मैच में लगातार तीसरे दिन का खेल भी रद्द हो गया है। क्वींस पार्क ओवल मैदान में हो रहे सीरीज के चौथे और आखिरी टेस्ट मैच में सिर्फ पहले दिन ही खेल हो पाया था और उसके बाद एक भी गेंद नहीं डली है। वहीं मैच के दूसरे दिन बारिश के बाद <clears throat> आउटफील्ड की हालत इतनी बदतर है कि चौथे दिन धूप खिली होने के बावजूद सुबह का खेल रद्द करने का फैसला ले लिया गया। भारतीय खिलाड़ियों ने स्टेडियम आने की जगह होटल में जिम में ट्रेनिंग करने की ही समझदारी समझी। बता दें कि बारिश के समय मैदान पूरी तरह से कवर से नहीं ढका गया था और कोई सुपर सुपर भी नहीं मौजूद था जिससे मैदान को जल्द से जल्द सुखाया जा सके। ये टेस्ट बेनतीजा खत्म होने पर पहली बार आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में पाकिस्तान नंबर वन पायदान पर पहुँच जाएगा। वहीं भारत को अपना टॉप स्थान बनाए रखने के लिए इस टेस्ट को जीतना जरूरी था, जो अब नहीं हो सकेगा। आज के लिए राष्ट्रीय खबरों में बस इतना ही। देश और दुनिया की खबरों के लिए देखते रहिए AONE NEWS, क्योंकि हम करते हैं खबरों की पड़ताल तह से तह तक। धन्यवाद।